संब्सक्राइब तक अगया है अगने टेश्ट टोस्ट खेम कहो सकते हैं बहुत ही सिंपल रेसिपी है फिल्स ब्रेट स्लाइशिस बटर लिया है ग्रेट के पीसे को ग्रेट के लिया है आप चाहे ही तो गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हैं हाफ टीश्पून मैंने चार गार्लिक के पीस को ग्रेट रेट किया है अब हम इसमें डालें चिली फ्लेक्स वन फोर टी स्पूर मैंने चीली फ्लिक्स ली है, साथ पीस में हम डालेंगे औरी गैनोट वन फोर टी स्पूर, इसे हम कर लेते हैं, अच्छे से मिक्स बटर और गार्लिक और हमारा चीली फ्लिक्स अच्छे से मिक्स हो गए है अब हम ब्रेट की एक साइड को टोस्ट कर लेते हैं पैन को कर लेते हैं थोड़ा सा क्रीस मैं उसी बटर से कर रही हूँ जिसमें मैंने चीली फ्लेक्स और ओरीगानो डाला था इसमें हम रख लेते हैं ब्रेट की स्लाइसिस को और हलका सा टोस्ट कर लेते हैं ब्रेड को हम low to medium flame पर थोड़ा सा क्रिस्प होने तक टोस्ट कर लेते हैं from one side उस side हम लगाएंगे veggies ब्रेड हमारे थोड़े से टोस्ट हो गए है फ्लेम को कर देते हैं बंद और इसे उतार लेते हैं ब्रेड पर लगा लेते हैं butter जिस side हमने इसे टोस्ट किया था उस side हम लगाएंगे दोनों slices पर हम लगा लेते हैं हमारा हम cheesy garlic bread बना रहे हैं तो इसलिए हमें butter तो खूप सारा लगाना होगा अब इसके उपर डालेते हैं chopped onion chopped capsicum chopped carrots carrots बहुत थोड़ी जाएंगी portion में साथ ही chopped tomato आप चाहने तो sweet corn डाल सकते हैं इसमें या फिर mushrooms यूज़ कर सकते हैं या फिर olives भी डाल सकते हैं स्प्रिंकल कर लेते हैं some salt और साथ में जाएगा थोड़ा सा black pepper अब इसके ओपर ग्रेट कर लेते हैं हम cheese मैंने cheese grate कर लिया है मैंने mozzarella cheese यूज किया है आप चाहने तो कोई भी cheese यूज कर सकते हैं इसके ओपर स्प्रिंकल कर लेते हैं some chili flakes तब हम ग्रीस कर लेते हैं butter से इसके ओपर रख देते हैं हमारी bread के slices क्रिस्प होने पकाना है जब तक की नीचे से जो हमारी bread की layer है क्रिस्प ना हो जाए और ऊपर से थोड़ी सी हमारी cheese मैल्ट ना हो जाए तो इसे कर देते हैं lid से cover for 2-3 minutes दो मिनिट हो गए हैं आप देख सकते हैं cheese जो है हमारी इसे हम साब कर लेते हैं कंवायव और मिल्ट हो गई और प्रेटबी उमारा नीचे से अच्छा क्रिस्प हो गया है यहां आवर चीजी गालिक टोस्ट बनकर त्यार हैं बहुत चीजी हैं वेजी से भरे हुए हैं थोड़ा सा इसके उपस प्रिंकल कर लेते हैं और ही गैनों और सम चीली फ्लेक्स को गार्निशिंग अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपकी कोई फी क्वेरीज हैं तो आप कमेंट बॉक्स में आकर लिखें साथ में इसके बेल बटन दिया है उसे जरूर दबाएगा आपको रेगलर अपडेट्स मिलती रहेंगे थाइंक यू पर बोगी माई वीडियो